दाबश तेरी बकरी का बच्चा द्रख्ट पे चड़ गया जल्दिया गिरना जाए और ये कैसे ऊपर चड़ गया इसको गिर देने देना मैं हो रहा हूँ जल्दिया यार गिर गया तो इसके हड़ी पसली एक हो जाएगी चांपना लगा देना यार ये द्रख्ट पे कैसे चड़ गई उसकी फुफो का घर उपर इद मिलना गई है जैसे भी चड़िया उसको नीचे उतार गिरना जाए कहीं कोशिश करता हूँ अरामसे इदर से हाथ पकड़ इदर से शाबश शाबश मुझे नहीं लगते यह ब्यांस उपर चड़ पाएगी यह ब्यांस नहीं चड़ पाएगी तो इस भुलेरी को भेज देंगे मुझे नीचे से धिका दो मुझे नहीं हो पाएगा अब बकरी केरना जाए चल गुलेरी जल्दी से आ तीजे भेजता हूँ यह मौलवी तो है पागाल कुप एला पाउं जहां पे रखना क्या हुआ क्यों विचार इद्राख्त को अजाब में डाला हुआ है ओ एनक वाले जिन दिखाई नहीं देथा बकरी उपर चड़ गी है वो देख यह कैसे उपर चड़ गई उड़के गई है इसके पर लगे कैसे गई है तो आप तुम इसे नीचे उतारना चाहते हो नहीं जी हम इसकी उपर इशादी कर देंगे वह एनक वाले जिन नीचे उतारना है इसे तु चाल यार यह फुदूल आद्मिया उपर चारतो इधर पहूं राखके मेरा मश्वरा मान यहां से पकड़के सिधा उप पूती से पकड़ना इससे नहीं होगा यार मेरे पास एक एडिया तुम यहीं रुको मैं अभी आता हूं मेरे पास भी एक एडिया है मैं भी अभी आता हूं जांप ना कर दे यह दखो मेरा एडिया बकरी को गास दिखाएंगे वह जम्प मारके नीचे आएगी तो इसकी टांगे नहीं तूट जाएंगी अभी आसे कैसे तूट जाएंगी हम इसको पकल लेंगे हाथों से हां जी पकी बात है हां ना चानवारे नुकसान यह ना चाह परी क्यों अखरे कर रही है फ्रश घास खाले थोड़ा आगे करके देना घास बख्री के मूं में घास देगा तो खाएगी बदे तो रहा हूं खाले है यार यह असे नहीं उतरने वाले नीचे वो तो डर रही है कोई और आइडिया यह देखो मेरे आइडिया इस छेनी को रख गे ने टोक के और पाउं रख गे बखरी को उतार लेंगे अडिया तो अच्छा है हटजा अगर तोड़ी को ठीक से पकड़े ठोको इसको एक तो कोई हेल्प करता नहीं है मश्वरे देने साब आ जाते हैं करतो रहूं अब इसको पाउं रख के बखरी को नीचे उतार तेंशन मतलो अभी इस बकरी को उतार क्याता हूं चाल इदर पहुं रखना है इदर इदर